तो आज की इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम लोग अध्याय छह पौधौं मे पोषण को पिछली वीडियो क्लास में मैंने इसका वीडियो बनाया था एक्सप्लेन करने का चैप्टर। आज हम लोग इसका जो है प्रश्न उत्तर यानी कि हम लोग अभ्यास को करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए इसका अभ्यास हम लोग शुरू करते हैं प्रश्न उत्तर। इसका पहला प्रश्न है बच्चों, हरे पौधे जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं कहलाते हैं विषमपोषी, परजीवी, मृतोपजीवी, स्वपोषी। तो उत्तर होगा बच्चों स्वपोषी, ठीक है। जो पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते उन्हें स्वपोषी कहते हैं। दूसरा है बी, अमरबेल उदाहरण है विषम पोषी का, ठीक है, विषम पोषी का। क्यों? क्योंकि अमरबेल जो पौधा है वह दूसरों, दूसरे पौधे से पोषण प्राप्त करता है। सी है पौधों का रसोई घर है, तो उत्तर क्या होगा? पत्ती। पत्ती जो होता है वह पौधों का रसोई घर होता है। डी है कीट भक्षी पौधा है घटपर्णी, अमरबेल, मटर, गुलाब। तो घटपर्णी का पौधा कौन सा होता है बच्चों? कीट भक्षी पौधा होता है जो कीटों का भक्षण करते हैं, ठीक है। तो चलिए दूसरा प्रश्न इसका देखते हैं हम लोग। तो देखिए यहाँ पे दूसरा प्रश्न है बच्चों, निम्न कथनों में सत्य असत्य कथनों का चयन कीजिए। पहला है ए, प्रकाश संश्लेषण से सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। तो यह क्या है बच्चों? सही है। सूर्य का प्रकाश जो है वह रासायनिक ऊर्जा जो कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन जो बनता है उसमें स्थान रूपांतरण हो जाता है। तो क्या है यह कथन? सत्य है। तो इस कथन को सत्य करेंगे। बी है जड़ कार्बन डाइऑक्साइड के ग्रहण करने में मदद करते हैं, ये गलत है, ठीक है। सी है कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद हैं, तो यह सही है। सभी जीव अपने पोषण के लिए हरे पौधों पर निर्भर करते हैं, तो यह भी क्या होगा बच्चों? सत्य होगा, ठीक है। क्या होगा? यह सत्य होगा, क्योंकि सभी जीव जो हैं, कुछ जीव दूसरे जीव को खाते हैं जिसे मांसाहारी कहते हैं, लेकिन सभी जीव जो है जो है वो पौधों पर निर्भर करते हैं, क्योंकि एक जीव जब दूसरे जीव को खाता है तो वह जीव जो है पौधों को खाता है। तो इस तरह से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हम कहें तो सभी जीव जो है वो पौधों पर निर्भर होते हैं। तीसरा है बच्चों, कॉलम ए के शब्दों को मिलान कॉलम बी से कीजिए। तो हमको कॉलम ए को कॉलम बी से मिलान करना है। यहाँ पर देखिए जो है यहाँ पर कुछ खराब हो गया था, इसलिए मैंने इसको व्हाइटनर से इसको कर दिया है। मेरी ये पहले की पुस्तक है विद्यालय की। तो यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं। पहला है नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन जो होता है वह जीवाणु, इससे किससे मिलान करेंगे हम लोग? पहला का किससे होगा मिलान? जीवाणु से। जो जीवाणु जो मिट्टी में पाए जाते हैं वह जीवाणु जो है नाइट्रोजन को यौगिक रूप में बदल देता है, जो पौधे उनका अवशोषण करते हैं। दूसरा है रंध्र। तो रंध्र क्या होता है? रंध्र का मिलान किससे होगा? पत्ती से।
क्लोरोफिल, क्लोरोफिल का मिलान कार्बन डाइऑक्साइड। मशरूम, मशरूम जो है वह क्या है बच्चों? एक मृत जीवी पौधा है। ठीक है, मशरूम जो है वह एक मृत जीवी है। आ, और जो है जंतु, जंतु हो गया आपका विषम पोषी। क्या हो गया बच्चों? जंतु विषम पोषी। तो नाइट्रोजन, जीवाणु, रंध्र, पत्ती, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, मशरूम, मृत जीवी और जंतु विषम पोषी। ठीक है, चौथा प्रश्न है बच्चों, निम्न कथनों के लिए एक शब्द बताएँ। तो पहला है पत्तियों में पाए जाने वाला हरा वर्णक, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? पर्ण हरित। एक शब्द क्या है? पत्तियों में पाए जाने वाला जो हरा वर्णक होता है उसे हम क्या कहते हैं? पर्ण हरित। जो अपने पोषण के लिए दूसरे पौधों एवं जीवों पर निर्भर करते हैं उसे क्या कहते हैं बच्चों? विषम पोषी। उसे क्या कहते हैं हम बच्चों? विषम पोषी। ऐसा संबंध जिसमें दो जीव आपस में एक दूसरे से सहयोग करते हैं, तो इसका उत्तर होगा सहजीवी संबंध। क्या होगा उत्तर बच्चों? सहजीवी संबंध। ठीक है, तो पांचवा प्रश्न है बच्चों, जीवों में पोषण की आवश्यकता क्यों होती है? ठीक है, जीवों में पोषण की आवश्यकता क्यों होती है? तो उत्तर है बच्चों, यहाँ पे देखिए किताब में थोड़ा व्हाइटनर लगाने के वैसे समझ में नहीं अगर आ रहा हो तो मैंने इस प्रश्न को यहाँ लिख दिया है इसका उत्तर। नाइट्रोजन, जीवाणु, रंध्र, पत्ती, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, मशरूम, मृत जीवी, जंतु, विषम पोषी। तो पांचवा प्रश्न जो है बच्चों, जीवों में पोषण की आवश्यकता क्यों होती है, इसका उत्तर। तो देखिए प्रश्न किताब में दिया हुआ है इसलिए मैंने सिर्फ उत्तर को कॉपी में लिखा है। तो पांचवें प्रश्न का उत्तर होगा, सजीवों को जीवित रहने के लिए जीवन संबंधी अनेक क्रियाएं करनी पड़ती हैं। इसके लिए ऊर्जा की जरूरत होती है जो पोषक तत्वों से प्राप्त होती है। भोजन में पाए जाने वाले पोषक तत्वों से सभी जीव जंतु अपनी ऊर्जा संबंधी आवश्यकताएं पूरी करते हैं। पोषण सभी जीवों के विकास, वृद्धि तथा अन्य प्रक्रियाओं के लिए आवश्यक है। तो पोषण क्यों आवश्यक है? पोषण से ही हमारे शरीर का विकास होता है, वृद्धि होती है, चाहे वो पेड़ पौधे हो चाहे वो हम जीव जंतु हो। ठीक है, तो सभी को पोषण की आवश्यकता होती है क्योंकि हमें काम करने के लिए, जीवित रहने के लिए ऊर्जा की जरूरत होती है और ऊर्जा हमें किससे मिलती है बच्चों? पोषक तत्व से मिलती है, पोषण से। ठीक है, छठा प्रश्न है, हरे पौधों में खाद्य संश्लेषण प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। ठीक है, हरे पौधों में खाद्य संश्लेषण प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तो इसका उत्तर देखिए, उत्तर छह, हरे पौधों में खाद्य संश्लेषण की प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया द्वारा होता है। ठीक है, हरी पत्तियां जिसमें क्लोरोफिल होता है, सूर्य के प्रकाश की सहायता से कार्बन डाइऑक्साइड और जल का उपयोग कर कार्बोहाइड्रेट बनाता है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट कोशिकाओं की वृद्धि करने में सहायक होता है। प्रोटीन के संश्लेषण के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। मिट्टी में पाए जाने वाले जीवाणु गैसीय नाइट्रोजन को उपयोगिक यौगिक में बदल देते हैं। पौधे यह उपयोगी यौगिक जल से अवशोषित करते हैं। पौधों की वृद्धि के लिए प्रोटीन और वसा की आवश्यकता होती है और इस प्रकार हरे पौधों में खाद्य संश्लेषण होता है। ठीक है, तो खाद्य संश्लेषण, उन्हें जो खाद्य चाहिए होता है वह किस प्रकार होता है? प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, जैसे कार्बोहाइड्रेट, नाइट्रोजन और ये आपका प्रोटीन जो है उनकी वृद्धि के लिए चाहिए, उन्हें जो इस प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा मिलता है। चलिए सातवां प्रश्न है, कैसे प्रदर्शित करेंगे कि प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य का प्रकाश अनिवार्य है? ठीक है, तो प्रकाश संश्लेषण जो होता है बच्चों सूर्य के प्रकाश के उपस्थिति में होता है, तो हमें कैसे बताएंगे कि यह जरूरी है? तो इसके लिए एक छोटा सा हम काम करेंगे, उत्तर में मैं दे रही हूं, आप इसे खुद घर पे भी करके देख सकते हैं। एक पौधे को क्या करेंगे हम बच्चों, एक पौधे को हम सूर्य के प्रकाश में रखेंगे, जैसे बगीचे में हम रख सकते हैं। ठीक है, एक पौधे को हम सूर्य के प्रकाश में रखेंगे और एक उसी प्रकार के पौधे को हम कमरे में रखेंगे जहां सूर्य का प्रकाश नहीं है। प्रतिदिन दोनों पौधे को जल देंगे। एक सप्ताह के बाद दोनों पौधे का निरीक्षण करते हैं। हम पाते हैं कि रूम में रखा पौधे की अपेक्षा सूर्य के प्रकाश बगीचे में मान लीजिए रखे पौधे की वृद्धि अधिक होता है। मतलब जो बगीचे में हमने सूर्य के प्रकाश में पौधा लगाया वह तेजी से बढ़ रहा है और जो हमने कमरे में पौधा लगाया है उसका विकास बहुत कम है। फिर है दूसरे तीसरे सप्ताह बाद देखते हैं कि कमरे में रखा पौधे रखे, ठीक है, रखा नहीं रखे, कमरे में रखे पौधे के पत्तियां पीले होने लगी। ठीक है, पीली होने लगी। क्या होने लगी बच्चों? पीली होने लगी और वह सूख गया।
इस तरह हम प्रदर्शित कर सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य का प्रकाश अनिवार्य है। तो बगीचे में रखा पौधा नहीं सूखता है और जो पौधा हमने कमरे में रखा है वह उसके पत्ते पीले हो जाते हैं और वह सूख जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसे सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता है। ठीक है, अब है आठवां प्रश्न, प्रभाष, परिभाषित करें, मतलब कि जो दिए गए हैं यहाँ पर चार, इसकी परिभाषा हमें देनी है। ठीक है, पहला है प्रकाश संश्लेषण, दूसरा सहजीवी संबंध, तीसरा परजीवी और चौथा मृतजीवी। तो इसकी परिभाषा हम कैसे देंगे, चलिए देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण, हरे पौधे सूर्य के प्रकाश द्वारा क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी के द्वारा कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और ऑक्सीजन गैस बाहर निकालते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। ठीक है, सहजीवी संबंध, ऐसे दो जीव जो एक साथ रहकर आपस में आवास और पोषण बांटते हैं और एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं, इस प्रकार के संबंध को सहजीवी संबंध कहते हैं। लाइकेन में शैवाल और कवक के बीच सहजीवी संबंध है। तीसरा है परजीवी, ऐसे पौधे जो अपना पोषण दूसरे पौधों से प्राप्त करते हैं परजीवी कहलाते हैं। उदाहरण के लिए अमर बेल। चलिए अब है नेक्स्ट हमारा मृतजीवी, ऐसे जीव जो, दो बार यहाँ जो लिख दिया है, ऐसे जीव जो मृत या सड़ी गली वस्तुएं पर बढ़ते हैं तथा पोषण प्राप्त करते हैं मृतजीवी कहलाते हैं। उदाहरण कवक और फंजाई। ठीक है, चलिए अब हमारा नेक्स्ट प्रश्न है नौ, मिट्टी में पोषक तत्वों की पुनः पूर्ति कैसे होती है? तो देखिए बच्चों, पौधे जो हैं वह मिट्टी से अपना पोषक तत्व लेते हैं और पौधे जब मिट्टी से पोषक तत्व लेते जाते हैं, ग्रहण करते जाते हैं, उनका अवशोषण करते जाते हैं, तो मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। तो उसकी पुनः पूर्ति यानी फिर से उसके अंदर पोषक तत्व कैसे आते, यही हमें बताना है। तो इसका आंसर है, देखिए इसका आंसर क्या होगा बच्चों, मिट्टी में उत्तर नौ, मिट्टी में पोषक तत्वों की पुनः पूर्ति के लिए किसान मिट्टी में खाद या उर्वरक डालते हैं जिनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम जैसे तत्वों की पर्याप्त मात्रा होती है। पौधे या जीवों के सड़े गले अवशेष भी पुनः चक्रित होकर मिट्टी में पोषक तत्वों की आ, पोषक तत्वों को बढ़ाने में मदद करते हैं, ठीक है? पौधे या जीवों के सड़े गले अवशेष भी पुनः चक्रित होकर मिट्टी में पोषक तत्वों को बढ़ाने में मदद करते हैं। तो सड़ी गली चीज़ें भी जो होती हैं बच्चों, उनका भी एक चक्र होता है, जिसके वजह से चक्र होने के बाद वह जो है मिट्टी की उर्वरता को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। चलिए, हमारा लास्ट क्वेश्चन है, कारण बताइए। यहाँ पे तीन प्रश्न दिया गया, कारण बताना उसका। लाइकेन में कवक और शैवाल के बीच परस्पर लाभप्रद एवं सहयोगी सहयोगी संबंध होता है। तो बोल रहा है लाइकेन में कवक और शैवाल के बीच में जो सहयोगी संबंध होता है उसका कारण क्या है? तो इसका उत्तर है, देखिए पहले का, शैवाल में क्लोरोफिल होता है, शैवाल अपना भोजन स्वयं बनाता है, कवक शैवाल से पोषण प्राप्त करता है, कवक शैवाल को रहने के लिए स्थान उपलब्ध कराता है, यानी शैवाल जो भोजन बनाता है वह कवक को देता है और कवक जो है वो शैवाल को रहने की जगह देता है। जल और पोषक तत्व भी प्रदान करता है। कौन प्रदान करता है बच्चों? कवक जो है शैवाल को जल और पोषक तत्व भी प्रदान करता है। दोनों आपस में आवास और पोषण बांटते हैं और इस प्रकार लाइकेन में कवक और शैवाल के बीच परस्पर लाभप्रद एवं सहयोगी संबंध होता है। ठीक है, इसका दूसरा प्रश्न है, सूर्य सभी जीवों के लिए ऊर्जा का शाश्वत स्रोत है। ठीक है, तो सूर्य क्या है? सभी जीवों के लिए एक शाश्वत स्रोत है। तो इसका उत्तर क्या होगा? देखिए, सभी जीव प्रत्यक्ष या परोक्ष, प्रत्यक्ष मैंने बताया था जो आंख से हम देख सकते हैं, परोक्ष जिसे हम आंख से नहीं दिखता। तो सभी जीव प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से भोजन के लिए पौधों पर निर्मित भोजन पर निर्भर करते हैं, पौधों द्वारा निर्मित भोजन पर निर्भर रहते हैं या करते हैं। और पेड़ पौधे अपना पोषण सूर्य के प्रकाश संश्लेषण से करते हैं। अतः सभी जीवों के लिए सूर्य ऊर्जा का शाश्वत स्रोत है। मतलब कि सारे पेड़ पौधे, सारे जीव जो होते हैं वो परोक्ष या प्रत्यक्ष रूप से पेड़ पौधों पे निर्भर होते हैं और पेड़ पौधे जो है अपना भोजन वो सूर्य से बनाते हैं। तो सूर्य ही है जो सबसे बड़ा शाश्वत स्रोत है। अब है यहाँ पत्तियां पौधों की रसोई घर हैं, तो इन्हें बताना है कि पत्तियां पौधों के जो रसोई घर हैं उसका कारण क्या है। तो इसका उत्तर क्या होगा देखिए, सूर्य की ऊर्जा संग्रह करने में क्लोरोफिल सहायता करता है। क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है बच्चों? पत्तियों में। तो मैंने यहाँ ब्रैकेट में लिख दिया। तो सूर्य की ऊर्जा संग्रह करने में पत्तियाँ या क्लोरोफिल सहायता करता है। वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड, खनिज, लवण और जल का संग्रह भी पत्तियाँ करता है। ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड है, खनिज है, लवण है, पानी जो है सारा क्या है, किसमें संग्रह मतलब इकट्ठा होता है बच्चों? पत्तियों में। और प्रकाश संश्लेषण क्रिया करता है और पत्तियों द्वारा ही सूर्य के प्रकाश में जो है वो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है। और पेड़ के सभी भागों में पोषक तत्व को वितरित करता है। ठीक है, पत्ते ही जो है, जो पोषण जो प्राप्त कर प्रकाश संश्लेषण से जो क्रिया होती है वह जो है संग्रह करता है, जो खनिज लवण जल जो है संग्रह करता है, वह दूसरों भाग में जो पेड़ के दूसरे भाग होते हैं उसमें पोषक तत्व क्या करता है बच्चों? वितरित करता है। मतलब पोषक तत्वों को क्या करता है? अलग अलग भागों में भेजता है, वितरित करता है। अतः हम कह सकते हैं कि पत्तियाँ पौधों का रसोई घर है। ठीक है, तो हमारा आज का ये अभ्यास यहाँ खत्म होता है। और ये जो है हम यहाँ पे नेक्स्ट चैप्टर जो है हमारा हवा आंधी तूफान अध्याय सात को पढ़ेंगे। बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और अगर आप नए हैं चैनल पे और आप bihar board से जुड़े हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ और अपने क्लासमेट को जरूर चैनल को शेयर करिएगा।